आज हम बनाएँगे नारियल के लड्डू, वो भी सिर्फ तीन चीज़ों से और बहुत ही सॉफ्ट और यमी बनने वाले हैं। आप अपने हिसाब से मीठा कम ज़्यादा कर सकते हो। तो बहुत ही आसान तरीका है, कोई भी तामझाम नहीं और ये तीन चीज़ें ना हर किसी के घर में आराम से मिल जाएगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें ना एक पैन ले लेना है, उसमें हमें ले लेना है दो चम्मच घी। घी हम कम ही यूज़ करेंगे क्योंकि नारियल में अपना खुद ही ऑयल होता है। और तो सबसे पहले कोई कटोरी सेट कर लीजिए, उससे तीन कटोरी हम नारियल का बुरादा ले लेंगे। अगर आपके पास ये नहीं है ना तो जो गरी होती है ना उससे भी आप ऊपर से छील सकते हैं और उसे ना पतला पतला काट के मिक्सी में पीस लीजिए इस तरीके से और उसके बाद उसे भी बना सकते हो। लेकिन अगर ये मिलता है ना मार्केट में तो इसी से बनाइए, बहुत ही अच्छा बनेगा, परफेक्ट बनेगा मार्केट जैसा। तो बस इसे ना हमें तीन से चार मिनट के लिए लो फ्लेम पे भून लेना है। और आप देखोगे कि ना इसमें से अलग सी एक खुशबू आने लगी है, हल्का सा जैसे ही भुन जाता है उसकी निशानी है ये। उसके बाद हमें ना जिस कटोरी से हमने नारियल लिया उसी कटोरी से हमें यहाँ पे दूध लेना है, सिर्फ एक कप, तीन कप नारियल पाउडर, एक कप दूध। अगर मान लीजिए ज़्यादा थोड़ा सोख भी रहा है आपका नारियल का, नारियल पाउडर दूध, तो ना आप आधा कप दूध और ऐड कर देना, उससे ज़्यादा दूध ऐड नहीं करना। और सेम उसी कप से हम, यानी कि कटोरी से हम एक कटोरी चीनी ले लेंगे। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप थोड़ा सा चीनी और बढ़ा सकते हो। और स्वाद को और ज़्यादा बढ़ा देने के लिए ना थोड़ा सा इलायची पाउडर ले, ले लेंगे और इस तरह से इसे मिलाते रहिए। इसे करने में हमें सात से आठ मिनट लग जाते हैं। और ये देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी ना कुछ खोए जैसी हो गई है और दूध पूरी तरीके से सूख चुका है, चीनी पूरी तरीके से घुल चुकी है। और ये देखिए अब ये इकट्ठा हो गई है और बहुत ही सॉफ्ट हो गई है। और जैसे ये थोड़ी सी ठंडी हो जाए ना उसके बाद हम इसे लड्डू बांध लेंगे। तो इसमें ना कोई कुछ भी आपको चेक करना नहीं है या कंसिस्टेंसी चेक नहीं करनी है, बस इस तरह से जब बंधने लायक हो जाए ना बस उसके बाद आप लड्डू बांध लीजिए। तो चलिए इसे बोल में कर लेते हैं ट्रांसफ़र। और हल्का गुनगुना गर्म रहते में ही ना हम लड्डू बांधेंगे, बहुत ठंडा मत होने दीजिए क्योंकि लड्डू हमेशा ना थोड़े गर्म ही बांधने चाहिए, तो बहुत ही परफेक्ट बन के आते हैं। तो थोड़ा सा पोर्शन ले लेना है और इस तरह से ना हमें लड्डू बांध लेना है। अगर आपको दिक्कत होती है खांसी करने में तो दूसरा हाथ का भी यूज़ कर लीजिए। और ये देख सकते हैं बिल्कुल गोल लड्डू तैयार है। अब इस तरह से ना जो सूखा नारियल होता है उसे एक बार हम इसे कोट कर देंगे। ये ऑप्शनल है, पर इसे मार्केट जैसा लुक देने के लिए ना मैं कुछ इस तरीके से कर दे रही हूँ, तो ये अच्छा भी लगता है देखने में। तो बस ये हो गया। इसी तरीके से हमारे बाकी के भी जो लड्डू है उसे भी हम तैयार कर लेंगे। और सबसे अच्छी बात है ना कि मैंने यहाँ पे ना मिल्क पाउडर या खोया यूज़ नहीं किया है। अगर आप चाहें तो यूज़ कर सकते हो। मैंने सिर्फ वही इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं जो हर किसी के किचन में होता है। अगर आप और भी ज़्यादा टेस्टी बनाना चाहते हो ना तो आप खोया खोया भी थोड़ा सा डाल सकते हो, एक चौथाई कटोरी। तो ये ऑप्शनल है, वैसे इससे भी आपका टेस्ट ख़राब नहीं आने वाला लड्डू का, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, बना के देखिए। तो बस ये हो गया। और ये देख सकते हैं बिल्कुल मार्केट जैसा ये लड्डू है ना, कहीं से भी कोई बोल ही नहीं सकता कि हमने इसे घर में बनाया है, बहुत ही परफेक्ट लगता है। और इसे और ज़्यादा मार्केट जैसा लुक देने के लिए जो लाइनर होती है ना, यानी कि कप आते हैं छोटे छोटे जो लड्डू के साथ में लगे रहते हैं, तो उसमें भी इसे लगा सकते हो। और थोड़े से ड्राई फ्रूट वगैरह से गार्निश कर दीजिए तो और भी अच्छे दिखेंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे एक कप में लगा दिया है। और ये देखिए अब ये और लग रहे हैं प्रोफेशनल, और थोड़ा सा इसे और डेकोरेट कर देंगे तो ये ना ऐसे ही बहुत अच्छे लग रहे हैं। तो इस तरीके से ना आप भी बनाओ, और अगर बनाने का तरीका आपको पसंद आया है तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए और साथ में ऑल पे सेट कर लीजिए ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए इस नवरात्रि, इस रमज़ान आप भी बनाइए, बहुत ही आसान लगता है ये बनाना और आपके गेस्ट भी खुश हो जाएंगे। मैं इसका ना एक बार अंदर से भी आपको टेक्सचर चेक करवा देती हूँ। तो ये देखिए अंदर से बिल्कुल खोए जैसा लग रहा है। पसंद आया तो लाइक करना ना भूले। बाय।